लेटेस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट कबरे सबसे पहले खेतों में मल्बा भरने के साथ पानी घरों में भर गया जिससे स्थानिये लोगों को अपना घर छोड़कर उची जगह जाना पढ़ा मल्बा आने से बद्री ना थाईवे करीब आठ घंटे बंद रहा शुकरवार को उतरा खंट के परवतिय क्षेत्रों में सुबह से ही मौसम तलख रहा टिहरी के भिलंगना क्षेत्र में बादल फटने से बरसाती नदी नाले उपिना गए इससे खेतों में मल्बा भरने के साथ ही एक जगह गराट पंचकी बह गई कुछ गावों का संपर्क मार्ग ध्वस्त हो गया और पेजल लाइन भीक्षति ग्रस्त हो गई पौडी के थली सेनक्षेत्र में दो गोशाला बहगी इसमें चार मवेशियों की मौत हो गई इसके अलावा पित और आगर के जौल जीवी में करीब डेड़ घंटे जबरदस्त बारिश से गोरी नदी में उफान आ गया सुबह नएनी ताल में भी बादल जम कर बरसे कई जगे होले गिरने के भी समाचार है अगले 24 घंटे में बारिश और आदी की चेतावनी उत्तराखंड में मौसम के तेवर फिलहाल बदले ही नजर आएंगे मौसम विभाग ने इसके लिए बाकायदार चेतावनी जारी की है राज मौसम केंद्र के निदेशक विक्रम सिंग के अनुसार इस दोरान देहरादून, उदम सिंगनागर, हरिद्वार और पौडी गडवाल में सतर से असी किलोमीटर प्रदिल घंटा की रफ्तार से हवाएं चलेंगी उन्होंने कहा कि परवतिय क्षेत्रों में बारिश और रोला व्रिष्टी हो सकती है चेतावनी को देखते हुए शासन ने सभी जिलादेकारियों को सतर्क रहने को कहा है